Prepaid expense या फिर अनएक्सपायर्ड एक्सपेंस या फिर होता है related to next, next day हो सकता है, नेक्स्ट मंथ हो सकता है, नेक्स्ट ईयर हो सकता है, कुछ भी बोला जा सकता है। तो फिर कहानी घूम फिर के आती है कि ये दो जगह हो सकता है गिवन, मे बी पॉसिबल है ये ट्रायल बैलेंस के कहाँ हो, अंदर। अगर ये ट्रायल बैलेंस के अंदर है, अगर ये गिवन कहाँ है, ट्रायल बैलेंस में, या फिर कहाँ गिवन हो सकता है आपको ट्रायल बैलेंस के बाहर, जिसे बोलते हैं एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट। अगर आपको ये ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन है तो ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन है तो कितनी एंट्री करेंगे, एक, और वो चला जाएगा हमारे बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट एसेट साइड। ठीक है, अब दूसरे साइड देखते हैं हम कि अगर हम एडजस्टमेंट की बात करें तो दो जगह एंट्री जाएगी। सर दो जगह कौन सी एंट्री जानी है, एक चला जाएगा हमारा बैलेंस शीट में, या फिर एक पहले आ जाते हैं ट्रेडिंग और ये, और नहीं ट्रेडिंग, हाँ, और प्रॉफिट एंड लॉस, या तो जाएगा ये ट्रेडिंग में या जाएगा ये प्रॉफिट एंड लॉस में। ठीक है सर, ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस, और दूसरा चला जाएगा बैलेंस शीट। सर ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस में क्या होने वाला है, लेस फ्रॉम एक्सपेंस। अब देखो मैंने यहाँ ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस लिखा है, तो अगर वेजेस हुआ तो ट्रेडिंग में लेस हो जाएगा, अगर सैलरी हुआ तो कहाँ लेस हो जाएगा, वो पी एंड एल के अंदर लेस हो जाएगा। ठीक है, लेस कर देना है, और जितना अमाउंट आपने लेस किया है ना वही अमाउंट चला जाएगा हमारा कहाँ पे सर, ये चला जाएगा हमारा बैलेंस शीट के एसेट्स में, एसेट साइड।
बैलेंस शीट के एसेट साइड, ठीक है। तो सिंपल सा है कि अगर आपको prepaid एक्सपेंस या अनएक्सपायर्ड एक्सपेंस दिखेगा तो एक ट्रायल बैलेंस के बैलेंस शीट के एसेट साइड आ जाएगा। अगर ट्रायल बैलेंस में है, एक ही जाएगा, एडजस्टमेंट में है तो आपने दो जगह करना है, ठीक है। अगला चलते हैं थर्ड, आउटस्टैंडिंग, या फिर इसको बोल सकते हैं हम पेबल, या फिर इसको हम बोल सकते हैं ड्यू, या इसको बोल सकते हैं अनपेड, या इसको बोल सकते हैं एरियर। सबका मतलब एक ही है, ठीक है ना। अब ये भी दो जगह हो सकता है हमारा मेनली। सर दो जगह किस किस जगह पे हो सकता है? हो सकता है ये ट्रायल बैलेंस में हो, और हो सकता है एडजस्टमेंट में हो। हो सकता है एडजस्टमेंट में हो। अगर हम बात करें ट्रायल बैलेंस में तो एक ही एंट्री होना है, एक एंट्री आउटस्टैंडिंग है तो चला जाएगा बैलेंस शीट के कहाँ पे sir? Liability side, liability side. लेकिन अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो कहाँ चला जाएगा? दो जगह, एक हो जाएगा या तो ट्रेडिंग में और प्रॉफिट एंड लॉस, या फिर प्रॉफिट एंड लॉस में, दूसरा बैलेंस शीट। सर ट्रेडिंग में कहाँ जाएगा? ऐड हो जाएगा ये, add from, sorry add into expense. अगर आपका सैलरी है तो पी एंड एल के अंदर जाके ऐड हो जाएगा, और अगर वेजेस है तो ट्रेडिंग में, और बैलेंस शीट के कहाँ चला जाएगा? लाइबिलिटी साइड, ठीक है। तो अभी तक क्या देखा हमने? एक तो हमने देखा क्लोजिंग स्टॉक, ये क्या ट्रीटमेंट करोगे। इसके बाद क्या देखा हमने? Prepaid एक्सपेंस। उसके बाद क्या देखा? आउटस्टैंडिंग, क्या ट्रीटमेंट होगा।